Please like, subscribe, and let's proceed to the video. Thank you for your support.
Title Shicheng exploring China's enigmatic underwater city. Introduction चीन के क्यांडाओ झील के शांत जलमग्न स्थानों के नीचे एक मोहक और रहस्यमय अद्भुत स्थान स्थित है, Shi Cheng की डूबी हुई नगरी। इसे सिंह नगरी के नाम से भी जाना जाता है। यह प्राचीन नगरी दुनिया से अधिकतम 60 सालों से छिपी हुई रही है, जिससे उसकी वास्तुकला की अद्भुतता और ऐतिहासिक संग्रह एक सर्याप्रद जलमग्न परिदृश्य में संरक्षित रही हैं। The lost city's history. Shi Cheng का इतिहास 1300 वर्ष पहले टांग राजवंश की ओर जाता है और यह Zhejiang प्रांत में एक राजनीतिक और सांस्कृतिक केंद्र के रूप में सेवा करती थी। 1959 में चीन सरकार ने फैसला लिया कि वे शिनान नदी जल विद्युत स्टेशन बनाएंगे, जिससे आ आसपासी क्षेत्रों को जलमग्न किया गया। इस संयोजन द्वारा Shi Cheng का डूबना और क्यांडाओ झील का निर्माण हुआ, जो 573 वर्ग किलोमीटर के क्षेत्र को आवरण करता है। अंडर वाटर प्रिजर्वेशन। कई दशकों तक Shi Cheng की डूबी हुई नगरी पानी के नीचे छिपी रही, जिससे उसमें सुरक्षित रूप से बने हुए इमारतें, मूर्तियां और जटिल नक्काशी संरक्षित रहीं। जलमग्न पर्यावरण में प्रकाश और ऑक्सीजन की कमी से प्राकृतिक पचासी प्रक्रिया रोक दी गई, जिसके परिणाम स्वरूप एक आश्चर्यजनक समय कैप्सूल जमे हुए रहे हैं। एक्सप्लोरिंग Shi Cheng. हाल के वर्षों में Shi Cheng की डूबी हुई नगरी के अन्वेषण और उसकी महिमा को दुनिया के सामने प्रदर्शित करने के लिए प्रयास किए गए हैं। पृथ्वी के विभिन्न हिस्सों से आने वाले डाइवर्स Shi Cheng के रहस्यमय आकर्षण को खींचे जाते हैं, स्पष्ट जल के माध्यम से नगरी की अद्वितीय संरचनाओं का आदर्श करते हैं और इसके समृद्ध इतिहास में खुद को डुबोने का आनंद लेते हैं। आर्किटेक्चरल मार्वल्स। Shi Cheng अद्भुत वास्तुकला के अद्भुत चमत्कारों के लिए प्रसिद्ध है, जिनमें सुंदर गुंबद द्वार, आलीशान पत्थर की मूर्तियां और नाजुक नक नक्काशी शामिल हैं। यह सिंहनगर की विशालता उस समय की कलात्मक और वास्तुकला शैलियों को प्रतिबिंबित करती है, जिनमें अत्यंत भव्य नक्काशी शामिल है, जो इस नगर के पूर्व महत्व और सांस्कृतिक महत्व की गवाही देती है। प्रिजर्विंग कल्चरल heritage. Shi Cheng के ऐतिहासिक और सांस्कृतिक मूल्य को मान्यता देते हुए चीन सरकार ने इस डूबी हुई खजाने की सुरक्षा के लिए कदम उठाए हैं। जल की गुणवत्ता को बनाए रखने और शहर की संरचनाओं को क्षति से बचाने के प्रयासों से यह सुनिश्चित किया जाता है कि आने वाली पीढ़ी भी Shi Cheng की अद्भुतता को आश्चर्यचकित करती रह सकेगी। कंक्लूजन। चीन का अंडर वाटर शहर Shi Cheng मानव इतिहास और वास्तुशिल्प के प्रतीक होने के रूप में आकर्षक है। क्यांदाओ झील के पानी के नीचे संरक्षित यह सदियों पुराने समय के एक मौन साक्षी के रूप में खड़ा है। इसकी गहराई का अन्वेषण एक विशेष झलक प्रदान करता है, जो हमें एक भूतपूर्व युग की दिशा में देखने का अवसर देता है और सांस्कृतिक विरासत की स्थायित्वशील शक्ति की याद दिलाता है।
Thank you for watching. Goodbye and see you next time.